इस वीडियो में हम बादाम के फायदे और नुकसान के बारे में बताने वाले हैं। सर्दियों में अक्सर उन चीजों का सेवन करने की सलाह दी जाती है जिनकी तासीर गर्म होती है। बादाम उन्हीं चीजों में से एक है। सर्दियों में ज्यादातर लोग अपनी डाइट में बादाम को जोड़ते हैं। वहीं अगर बादाम के पौष्टिक तत्वों की बात की जाए तो इसके अंदर प्रोटीन, ऊर्जा, fibre, calcium, iron, magnesium, potassium, phosphorus, sodium, zinc, vitamin B six, vitamin E आदि महत्वपूर्ण तत्व पाए जाते हैं। तो आइए इसके फायदे और किस स्थिति में इसके नुकसान हो सकते हैं, इसके बारे में जानते हैं। भीगे बादाम खाने से पाचन क्रिया भी संतुलित रहती है। इनमें भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स होता है जो बढ़ती उम्र को कंट्रोल करता है। बादाम में प्रोबायोटिक्स और फाइबर आदि महत्वपूर्ण पोषक तत्व पाए जाते हैं जो न केवल शरीर में ऊर्जा बनाए रखने में मददगार है, बल्कि यह सुस्ती, थकान आदि को दूर भी रख सकते हैं। ऐसे में व्यक्ति रात में बादाम को भिगोए और अगले दिन उसका सेवन करे। इससे अलग चार से पांच बादाम बिना भीगे हुए भी व्यक्ति सेवन कर सकता है। ऐसा करने से दिन भर शरीर में ऊर्जा बनी रह सकती है। बादाम से ब्लड में अल्फा टोकोफेरॉल की मात्रा बढ़ती है, जो ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है। भीगे बादाम से गुड कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है और बैड कोलेस्ट्रॉल कम होता है। बेहतर याददाश्त के लिए और मस्तिष्क की कार्यप्रणाली को बेहतर बनाने में बादाम का सेवन एक अच्छा विकल्प साबित हो सकता है। इसमें भरपूर फॉलिक एसिड होता है, जो प्रेगनेंसी में शिशु के मस्तिष्क और न्यूरोलॉजिकल सिस्टम के विकास में सहायक होता है। तो आइए अब जानते हैं किन लोगों को बादाम नहीं खाने चाहिए। आपने अभी तक इस वीडियो में badam khane ke fayde के बारे में जाना, लेकिन सभी लोगों के लिए यह फायदेमंद नहीं है। ऐसे भी कुछ लोग हैं जिनके लिए बादाम का सेवन करना उनकी सेहत को नुकसान पहुंचा सकता है। तो आइए जानते हैं ऐसे लोगों के बारे में जिन्हें बादाम खाने को अवॉइड करना चाहिए। हाई ब्लड प्रेशर के पेशेंट्स को बादाम के सेवन से बचना चाहिए, क्योंकि इन लोगों को नियमित ब्लड प्रेशर की दवाइयां लेनी रहती हैं। इन दवाओं से साथ बादाम खाने से सेहत को नुकसान हो सकता है। जिन लोगों की किडनी में पथरी या गॉल ब्लेडर संबंधी परेशानी हो तो ऐसे में उन्हें भी बादाम नहीं खानी चाहिए। अगर किसी को पाचन संबंधी परेशानी है तो उन्हें भी बादाम खाने से बचना चाहिए, क्योंकि इनमें फाइबर बहुत अधिक मात्रा में होता है जो आपकी परेशानी को और बढ़ा सकता है। अगर कोई व्यक्ति एंटीबायोटिक मेडिसिन ले रहा हो, उस दौरान उसे भी बादाम खाना बंद कर देना चाहिए। बादाम में ज्यादा मात्रा में मैग्नीशियम होता है, जिसके सेवन से शरीर में दवाइयों का जो असर होना चाहिए वह प्रभावित हो सकता है। जो लोग मोटापे से परेशान हैं, उन्हें भी बादाम का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसमें कैलोरी और वसा बहुत अधिक मात्रा में होती है, जो वजन बढ़ाने का काम करता है। यदि किसी को एसिडिटी की शिकायत रहती हो तो उन्हें भी बादाम नहीं खाना चाहिए। तो दोस्तों, इस तरह की और जानकारी युक्त वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।